हे एवरिवन, I hope you all are doing well फ्रेंग मेरे हाथों में यह जो फ्लावर वास आप देख रहे हैं यह काफी पुराना है, लगबख 20 एर ओल्ड यह वास है और इसे किसी ने मुझे गिफ्ट किया था तो इसे मैं हटाना भी नहीं चाहती थी बट काफी पुराना होने की वज़े से इसके उपर की पेंट छुटने लगी है जो कि देखने में अब काफी पुराना एंड डल लग रहा है तो मैंने सोचा क्यों ना इसे डेकोरेट करके कुछ न्यू लुक दिया जाए तो फ्रेंट चली करते हैं कुछ इसका डियाइवाई तो इसे डेकोरेट करने के लिए मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ डिफरेंट सेप के मीरर और इस क्लूज की हेल्प से हम मीरर को इस पर स्टिक करेंगे कि अप्राइब से क्वाईब से रही हूँ जाए प्रेंट रही हूँ प्रयूज करेंगे लूज रही हूँ एखरेंगे इस पर रही हूँ पर ख़गोरेज चली करेंगे कर दो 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 सकते हैं तो इस तरह से हमारे सारे मिरर अब लग गए हैं और ये बस मिरर से भी आप देख सकते हैं काफी सुन्दर दिख रहा है बट मिरर के बीच में जो गैप है उसे कभर करने के लिए अब हम करेंगे मोजाइक आर्ट तो मोजाइक आर्ट करने के लिए अब हम लेंगे बीओ पी ये पैकेट मुझे दो केजी का 40 रुपे में मिला तो आप सोच सकते हैं कि ये कितना सस्था पड़ा कि इतने बड़े पैकेट से हैं तो हम बहुत सारे आर्ट कर सकते हैं तो यहां पर हम एक बाउल लेंगे और उसमें थोड़ा सा प्योपी डालेंगे फिर उसमें हम फेवी कोल डालेंगे एक दो चमज की एराउंड और फेवी कोल में हम एमार वाला ही यूज करेंगे फिर इसमें अपने पसंद का हम कलर एड़ करेंगे तो यहां पर मैं ले रहे हूं एक्रेलिक पेंट का पिंक कलर और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरह से हम एक इसका ठीक पेस्ट तैयार कर लेंगे और अब हमारा मीडर काफी अच्छे से चिपक गया है तब अब हम इसके उपर पेस्ट लगाएंगे और आफे थोड़ा थोड़ा थोड़ाएंगे मुझे जाए जाए और थोड़े देर के लिए हम इसे सूखने के लिए छोड़ देंगे और फ्रेंड हमारे हां तो काफी ठंड पड़ रही है तो मैंने तो ब्लोर के आगे रख के इसे थोड़ा जल्दी से सुखा लिया था और जब ये थोड़ा थोड़ा सूखने लगे तब इस स्टेज पर हम इस पॉंज को थोड़ा गीला करके या गीली कप्रे की हेल्ब से मीरर पर लगे इस पेस्ट को हम क्लीन करेंगे और ध्यान रहे कि जब आपका पेस्ट आधा सूखा रहे उसी स्टेज पर हम क्लीन करेंगे अगर पूरा सूख जाने पर आप क्लीन करना चाहेंगे तो बहुत मुश्किल से क्लीन होगा क्लीन होगा तो क्लीन होने के बाद आप देख सकते हैं यह कितना सुन्दर दिख रहा है तो फ्रेंट चलिए देखते हैं इसका फाइनल लुक फ्रेंड वीडियो पसंद आई हो और जरा भी यूजफर लगी हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली इस तरह की यूजफूल वीडियो को आप मिस ना कर पाएं और फ्रेंड मस्त रहें ब्यस्त रहें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब त